दोस्तो नमस्कार मैं हूँ विनीत आयादव कहते हैं कि चुनाव के वक्त में कई पंडित होते हैं वो पंडित ये बता देते हैं कि दरासल चुनाव कौन जीतने जा रहा है और इन तमाम भविश्यवानुई के आधार पर हमें एक अच्छा अनौन लगाने का तरीका मिल जात इन जो जोतिश व्यान से देखिक बताते हैं नमबर 2 वई पंडित हो जाते हैं जो की सर्भे के आंकलनłeं से बताते हैं नमबर 3 वह denied कि गतिविदी देखिके बताते हैं वया पारियों का मूट देख यह है और सब से खास और तुरन अभिलत शती कि उसके गिरावट इतनी ज जाता है उसके गिरते ही और सबसे पहले सरकार हिल जाती है जी हां मैं बात कर रही हूं भारत के शेयर बाजार की शेयर बाजार जब चुनाओं के वक्त में जरा सा भी करवट लेता है तो ये समझ में आ जाता है कि किस तरह से शेयर बाजार में आने वाली सरकार से पहले की आह वहार झे रहा है। है चुरुआ को एक सूमवार को एक फीजदी गिराता और सूमवार को जब मार्केट खुली तो उसके सेंसेक्स और निफ्टी में बहुत बड़ी गिरावट सामने आई सेंसेक्स नौसों अंक से जादा गिर कर 73,315.16 पर खुला जबकि निफ्टी 300 अंक से जादा तूट कर 22,349.5 पर उपन हुआ BAC के टॉप शेयर में 30 शेयरों में से सिर्फ 4 शेयर में तेजी देखी जा रही है जबकि बाकी के सभी 26 स्टॉक में गिरावट है सबसे ज़ावट टाटा मोटर्स के शेयर में हुई है कुल मिलाकर के बात ये है कि जब मैं आपको ये तमाइब आकड़े बता रही हूँ नंबर वन यहां पर शेयर बाजार गिरने के पिछे जितनी भी मेडिया रिपोर्ट से पहले आप उन पर नज़र डालिए वो क्या कह रही है तो आप तो समय हो गया मार्केट खुलने का चेक करेंगे देखें क्या होता है आज आईटी का बहुत बड़ा रोल होगा इस पूरे फॉल को रोकने के लिए वो नोन आप कुरूड वाला हिस्सा भी है 200 पॉइंट के गिरावट और 22-300 के उपर हमने उपन किया 22-300 को मेंटेन करने की कर रहे हैं कोशिश 48,000 का एक सपोर्ट एरिया है बैंक निफ्टी का बैंक निफ्टी उसको जल्दी यल्दी नहीं तोड़ेगा ऐसा लगता है डाटा देखकर इसलिए 48,000 दो सो हो गया खुलते ही अगर आपने प्लस किया तो 40 पॉइंट आपने निफ्टी के अंदर जोड लिए और खुलते ही आपने बैंक निफ्टी प्लस किया है तो करीब 1500 पॉइंट आपने बैंक निफ्टी के पे जोड लिए यह मैंने आपके सामने खुलम खुल आज हमने डंकी के चोट पे का कि खुलते ही एक बार पॉजिशन लेने में समझदार है क्योंकि दोनों सपोर्ट एरियास पे खुल रहे हैं आप देखेंगे अडवांस डिकलाइन उतनी फेवरेबल नहीं है सिर्फ 151 शेयर है तो यहां पर शेयर बाजार गिरने की वज़ा बताई जा रही है किस तरह से एरान और इसराइल के बीच के तनाव को यहां पर यह बताया जा रहा है कि यह दोनों देशों की तनाव की वज़ा से यह भारी गिरावट देखने को मिली है लेकिन क्या वाके में इतना काफी है या फिर कहानी कुछ और है दरासल राजनीती के विशलेशक यह कहते हैं और तमाम वो लोग जो की सर्वे डाटा अनलिसिस पर काम करते हैं उनका यह कहना है कि शेर बाजार चुनाव से ठीक पहले अगर गिरता है तो यह बड़ी भविश्य वाने के तौर पर होता है कि मौजुदा सरकार के लिए स्थितियां अच्छी नहीं आने वाली है यानि कि अगर सरकार जो इस वक्त मौजूद है सत्ता में अगर उसकी बात की जाए तो शेर माकित से वो जुड़ी होती है चीज़े और उसमें यह बदलाव दिखाई दे रहा है कि कैसे यह गिर रहा है यानि कि सरकार के गिरने के चांसिस जादा है कुल मिलाकर यू कहें कि NDA और India गडबन्धन के बीच में कांटे की टकर शेर बाजार के गिरने के बाद क्लेरली दिखाई देने लगी है ये साफ साफ बात सामने आने लगी है कि किस तरहा से शेयर बाजार जो है वो इस वज़ा से गिर रहा है क्योंकि इंडिया गटबंदन एक मजबूत टक्कर दे रहा है एंडिये को जहां पर 300 का आकड़ा पार करने की बाद बीजेपी कर रही है और एंडिये गटबंदन के कि बिल के अंदर जाकर पूरी जगह बनाने वाला जो काम कर रहे हैं उसमें साफ दिखाई दे रहा है कि किस तरह एक अंदर साइलेंट मोड में चीजे चल रही है कई सारे अगर जंता की बात की जाए तो वो भी खुलकर अभी बोल नहीं रही है लेकिन कुछ जगह पर जंत है वी जैपी दस साल से जो घोशजाबा पत्र नाइ Hip पूरा नहीं किया और ये जो घोसजाबंद x आए वा यह इंडिया गटन का मजबूत गहस पत्रे चाहे वो उत्तरप्रतिस में समाजवाधी पाटी का हो बिहार में abroad इत्यादी का हो जाए देश में नई सरकार बनाते हुए दिकराई आम जंता की आवाज है चाहे उत्तर प्रदेश में अस्ती सीट हो समाजवादी पार्टी इंडिया गडबंदन जीत रहा है बिहार में आर जेडी के साथ महराष्ट में जो सिव सेना है उसके बाद में सरत्पवाद जी की पार्टी है कांग्रेस की पार्टी आपको समझ भी नहीं है बीजेपी का घोशड़ा पत्र का मतलब है ठाग जूट उसके बाद लूट मार हत्या गुंडारा जब मोदी जी जाए आराम करें गुजरात में कोई मतलब नहीं है देश की जनता उत्तरप्रदेश की जनता बीजेपी को अबेस सफाया करने जा रही है पीजेपी का घोश्रपत्र के लोग ने लग रही हैं दोडाने लग रही हैं बोल रही है कि आप कमेने की वोट क्यूं मांगने चले आ हैं और कि देखिएगा ज्यादा से ज्यादा तीन सौ से उपर के जो सांसर दो से तीन बार रिपीट हुआ है और सब बुरी तरह चुना वारेंगा देखा है जी जो गोष्रापत्त जारी करती है उस पर अमल लई करती है उतर खिनार कर देती है और जो 2019 सो घोशलापत जारी करती है उसको भी अमल नहीं करती है उसको भी दर के टिरार कर देती है और भार्दी यंता पार्टी ने आज तक जो भी घुष्वापत जारी किया है आप घुष्वापत उसका पढ़ लिया 2014 का उसने लागू नहीं किया घुष्वापत किसका घुष्वापत पसंद आया आपको? हमारे जो समाजवादी पार्टी के राश्टी अधेश है जिस तरह से आपका विदानता हाच्वरपना आप ओलो हाच्वरपना है तिर्पल आई टी आई है आप 45 कंपनियां मानी अखलिस यादो ने अपने मुखमंत्रित कालि में लाए थे तो सीबा से ले करके जो अंतराश्टी कंपनियां है बिना सम्मिट की मीटिंग के लाए थे और इसके बाद लूलू माल जैसा बड़ा माल जो अंतराश्टी माल है लाकर के अस्थापना कर रहा था खाली एक कप्चा पिलाकर उसके मालिक से यहां उन्होंने खुलवाने का काम किया आप बताईए इतने बड़े ऐसा मुख मंतरी मैंने नहीं देखा ऐसा प्रधान मंतरी नहीं देखा सिर्फ वो खाली हिंदू मुसलिम और दंगा फसाद जातियो धरम भारत पाकिस्तान के लावा और हमारे जो आस्था के केंडर है भागवान प्रसोत्तम राम के नाम का दुर्फियों करके चलवा करने का काम करते हैं अगर वह मुद्धा इनके पास ना रहे तो जनता के बीच में जा नहीं सकते और मैं यह कहना चाहता हूं दस बरस का अउलूपन कर रही इनके कारियों का मुल्यांगन कर रहे हमारे देश की जनता खासकर उत्तर को देश की जनता आपको बता दूँ इनके पास इतनी हैसियत नहीं है कि जनता के बीच में चल जाएं खाली जाएंगे तो राम मंदिर और हिंदू मुसलिम भारत पाकिस्तान का नारा ले देखर के सिर्फ की देश कैसे तूटेगा खाली इसका इस्तमाले करते हैं और आने वाले 2024 में अस्य में 55 से लेके 60 समाजवादी पार्टी जितने जा रही है इंडिया गड़ बंधन के नेत्रत में सरकार बनेगी नरेंदर मोधी खतम हो जाएंगे और नरेंदर मोधी के जो गिर्ह मंत्री है उनका जो बेटा जैसा है जितना बलेक मनी था वाइट मनी करने का काम किया है यह सब जेल के अंदर रहेंगे इनकी वो दुर्दुसा होगी जो काम इनोंने किया है बिरोधी पार्टियों के खिलाफ वही दुर्दुसा इनके होने जा रही है जो काम आगे आगे एक ही हैं पिछे पिछे इंडिया गड़ बंधर के लोग करेंगे इनकी धजी उड़ा जेंगे इनकी नेताओं को यह बताईए यह कहते हैं को हमारी माता इसको पूझा जाता है आप बताएं सलाटर हाउस में गाकटने वाली कंपनी से एडियों सीब्या डर दिखा करके डाइस अको लुपे आप चंदा लेते हैं अब बढ़का कहते हैं हम सनादन के हम इठेकेदार है इंदुस्तान के पुरी दुनिया में कहते हैं आप जाकर के कि दारी जो रखा लिया उसका अतंगबादी के नजरियस देखते हैं यह आपकी बिटंबना है इसी देश में हमारे एपीजी अब्दुल कराम है स्टॉक मार्केट क्रेश तब होता है जब शेरों की कीमत में व्यापार के एक या दो दिन में गंभी रूप से गिरावट होती है जब एक देश के अर्थविवस्ता अच्छी तरहां से कर रही है काम आशा जनक दुदुल कर रही है शेर बाजार में तेजी आ जाती है हलाकि एक शेर बाजार दुरगटना वैश्विक अर्थविवस्ता और वीतिय बाजारों के खराब प्रदर्शन में गिरावट से जुड़ा है अन्य समाज एक आर्थिक कारग गुड़ हो सकते हैं जो किसी के नियंतरन से बाहर है जब यू भारत में शेर बाजारों की बात करते हैं तो मुखे रूप से राष्टी स्टॉक एक्सचेंज और बाभे स्टॉक एक्सचेंज के बारे में बात की जाती है आईए आपको बताते हैं कि कब कब कैसे राजनीति कारणों की वजह से शेयर बाजार गिरा वर्ष 1992 में भारतिय शेयर बाजार ने अपने इतिहास में सबसे भारी गिरावट देखी और मुखे रूप से हर्शद महता घुटाले के कारण ये सब कुछ हुआ था जिसमें शेयर बाजार और प्रतिभूतियों के हेर फेर शामिल थे 2004 में भरत के सबसे बड़े शेयर बाजार दुरगटनाओं में से ये स्तिती सामने तब आई जब विशेशग्यों ने ये निशकर्ष निकाला कि दुरगटना मुख्या रूप से अग्यात क्राहकों की और से बड़ी संख्या में शेयरों की बिक्री करने वाले विदेशी फर्म के कारण होई थी 2007 में भारतिय एक्विटी बाजार के लिए सबसे खराब वर्ष था 2008 में वर्ड रिसेशन का दौर चल रहा था जबकि भारत चरम से प्रभावित नहीं था वैश्विक पतन भारत के शेयर बाजार के उपर स्विंग को नीचे खीचने के लिए काफी था 2015-2016 इस दौरान भारतिय एर्थविवस्था को काफी बोल्ट ने टकर मार दी जिससे शेयर बाजार में गिरा बटा गई उस समय जब एर्थविवस्था लगातर बढ़ रही थी दुरगटना का कारण चीनी बाजारों में मंदी का निशकर्ष निकला गया था स्टौक चीन और भारत दोनों में तेजी से बेचना इसे शुरू कर दिया था साथी भारत में नोट बंदी को खेल में खरीदा गया था और इससे आर्थविवस्था के कारण होने वाले विवधान को जोड़ा गया इतने सारे हिट्स के साथ शेर बाजार ने अच्छी खासी डुब की लगा दी बाजार क्रैश स्थाई नहीं है उपर जाने वाले बाजार नीचे जाने चाहिए और जैसा की हमने पिछले बाजार में देखा आर्थविवस्था हमेशा खुद को पुनर जीवित करती है दुर घटनाएं भूल जाती है और शेर बाजार एक बार फिर से फलफूलने लगता है लेकिन चिंता का कारण तब होता है जब अनुभवी निवेश्या की घटनाएं भूल जाते है कुल मिलाकर ये भी देखा गया है कि जब देश में सत्ता परिवर्तन होता है तब भी शेर बाजार पर सीधा असर पड़ता है या फिर ये कहें कि जब देश के संसत के चुनाव होते हैं जिसमें देश की दशा और देशा तै होने वाली होती है उस वक्त कॉर्परेट जगत में हल चल मत जाती है और वो भी ये तैकरने लगती है कि आने वाले वक्त में किस तरह से बदलाव होंगे और उनका इंट्रस्ट सीदे सीदे शेयर बाजार पर साप दिखाई देने लगता है जिसके चलते शेयर बाजार में गिरावटे देखी गई हैं हलाकि कुल मिला के कहा जा सकता है कि इस वक्त तमाम मीडिया चानल जिस तरह से इरान और जिराइल की चर्चा यहां कर रहे हैं वहीं पर अंदर खेल में खुलकर ये चर्चा हो रही है कि एंडी गडबंदन और इंडिया गडबंदन में अच्छी खासी टकर दिखाए दे रही है और ये टकर इस वक्त लोगों के जहन पर एक ऐसा असर डाल रही है जिससे कि वो बड़ा खेल खेलते वक्त खुद को हो सकती है जिसमें अंतर राष्टिये युद्ध की स्थितियां अगर बन रही है वो एक वज़ा है लेगन उसी के साथ देश में चुनावी महौल और चुनावी अस्थिरता अगर दिखाई देने लगती है तो वो भी एक बड़ी वज़ा दिखाई देती है ये कहा जा सकता है कि शेयर बाजार इस वक्त देश के अंदर और देश के बहुत तमाम तहन की अस्थिरताओं को देख रहा है जिसके चलते उसमें इतनी भर गिरावट देखी गई है और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें फेस्बुक पर और ज्यादा जानकारी के लिए आपको टाइप करना होगा सिर्फ न्यूस नशा